नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं, हम अपने चैनल के माध्यम से UPPCS PRE- 2024 की तैयारी करा रहे हैं और इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज का हमारा एक और इम्पोर्टेंट वीडियो हो जाएगा और ये हो जाता है ज्योग्राफी से संबंधित। और ज्योग्राफी में आपका टॉपिक आ जाता है ग्रीन हाउस गैसें और उनका प्रभाव। और इससे आपके जोन से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, विद थ्योरी हमने लिए हुए हैं। जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं ग्रीन हाउस गैस से वो सब आपको मिल जाते हैं इसी वीडियो में, और इससे बाहर जो है क्वेश्चन कभी नहीं जाते हैं, ये भी आपको समझ लेना है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा वीडियो ग्रीन हाउस गैस से संबंधित। और ग्रीन हाउस गैस को हरित गृह गैस के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको जान लेना है। बात करेंगे पहले क्वेश्चन के बारे में, और ये हमारा क्वेश्चन जो है पूछा गया है UPPSC PRE में 2022 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। सारे क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन को भी आपको स्किप नहीं करना है। और हमारा आज का पहला क्वेश्चन हो जाता है, क्वेश्चन देखेंगे और साथ साथ उनकी थ्योरी भी हम देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है? कौन सी हो जाएगी जो इनमें से हरित गृह गैस नहीं है? तो इनमें से हरित हरित गृह गैस नहीं है, यह आपकी हो जाती है ऑर्गन। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड आपकी हरित गृह गैस हो जाती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी हो जाती है और मीथेन भी आपकी हरित गृह गैस हो जाती है। लेकिन डी है, ये आपका ऑर्गन दिया गया है, तो ऑर्गन आपकी हरित गृह गैस नहीं है। और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया UPPSC PRE 2022 में। इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। और यहाँ समझने की कोशिश करेंगे हरित गृह जो आपकी गैस होती है उसकी परिभाषा क्या है। परिभाषा आप समझ लेते हैं तो आप क्वेश्चन को बड़े इजी से सोल्व कर सकते हैं। बात करेंगे इनके बारे में, तो ये गैसें उन गैसों का समूह होती है, ये बात की गई है ग्रीन हाउस गैस के बारे में। ये गैसें उन गैसों का समूह होती है जो वायुमंडल का तापमान नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। दरअसल जो गैस सूर्य से आने वाली लघु तरंगीय विकिरण को पृथ्वी पर आने देती है और पृथ्वी से वापस जाने वाले दीर्घ तरंगीय विकिरण को अवशोषित कर पृथ्वी के तापमान को बढ़ा देती है और ग्रीन हाउस गैस ये कहलाती है। ठीक है, इसको ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। अगर ये गैसें ना हो तो धरती के ठंडा होने या हिम आने का खतरा बढ़ जाता है। ठीक है, धरती पर जो है ऊष्मा नहीं रहेगी और धरती जो है ठंडी हो जाएगी और इसलिए जो है ये गैसें होना भी ज़रूरी हो जाता है। और इनकी बढ़ती मात्रा ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा देती है, ये भी आपको समझ लेना है। ग्लोबल वार्मिंग को ये बढ़ावा दे रही है इनकी जो बढ़ती हुई मात्रा है, और इसका कारण जो है सबसे ज़्यादा इसका कारण हो जाता है मनुष्य। मनुष्य जो है अपने स्वार्थ के लिए नए नए आविष्कार कर रहा है और अपनी सुविधाओं को तलाशते हुए इस तरह की गैसें उत्पन्न कर रहा है, जिससे वायुमंडल को काफ़ी नुकसान हो रहा है।
और सरल भाषा में थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करेंगे, ये तो आपकी डेफिनेशन हो गई। और यहाँ बात करेंगे तो एक सिंपल सरल भाषा में, ग्रीन हाउस गैसें पृथ्वी के चारों ओर एक आवरण का कार्य करती हैं। ये आपकी पृथ्वी हो जाती है और इसके जो चारों तरफ है ये आपका आवरण का कार्य करती है। और सूर्य से आने वाली ऊष्मा को ग्रीन हाउस गैसें पृथ्वी पर ही रोक लेती है। यहाँ आपको दिखाया गया है इमेज के माध्यम से किस तरह से ये हो जाता है, ठीक है। ये आपकी सूर्य के द्वारा किरणें आती हैं और ये जो है अंदर चली जाती हैं किरणें, और उसके बाद जो है इनको बाहर नहीं आने दिया जाता है, ठीक है। और इसके बाद सूर्य से आने वाली ऊष्मा को ग्रीन हाउस गैसें पृथ्वी पर ही रोक लेती हैं। ये जो है वायुमंडल से बाहर नहीं आ पाती हैं और जिससे पृथ्वी का जो सतह है वो गर्म बना रहता है और उसकी वजह से फसलें अच्छी होती हैं। विकिरण ऊष्मा का जो ज़रूरत से अधिक भाग है वो पृथ्वी परावर्तित कर देती है और उससे ऊष्मा का जो है संतुलन बना रहता है, ठीक है। इसलिए इनकी आवश्यकता होती है इसका संतुलन बनाए रखने के लिए। और ये इमेज के माध्यम से आप देख सकते हैं किस तरह से जो है ये सूरज की किरणें आ तो जाती हैं पृथ्वी की सतह पर, लेकिन ये वायुमंडल के कारण बाहर नहीं जा पाती हैं, ठीक है। इस तरह से आप ये देख सकते हैं। और ये वायुमंडल के चारों तरफ घूमती हुई पृथ्वी की सतह को गर्म रखती है और ये जरूरी हो जाता है, वरना पृथ्वी पर जो है बर्फ़ ही बर्फ़ जम जाएगी, ठीक है। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। और ये हमारे लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। ग्रीन हाउस गैसों के मात्रा में वृद्धि से पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है। अगर ग्रीन हाउस गैस की मात्रा में वृद्धि हो जाएगी, और मात्रा में वृद्धि कैसे हो रही है, तो जो आजकल मनुष्य जो है नए नए आविष्कार कर रहा है, जिस तरह से फ्रिज का आविष्कार है या एसी का आविष्कार है, इस तरह से कुछ चीज़ें होती हैं जो ग्रीन हाउस गैस को बढ़ावा देती है और बढ़ने के लिए जो है ये खतरनाक हो जाती है। और यह समझेंगे इसकी मात्रा में कमी के साथ ही पृथ्वी का तापमान कम होने लगता है और इसका अधिक मात्रा गर्मी तो कम मात्रा जो होती है वो ठंड का अनुभव ये कराती है, ठीक है। जलवायु पे जो है इसका प्रभाव पड़ जाता है, इसलिए इसका वायुमंडल में मानक प्रतिशत में रहना उचित माना जाता है, ठीक है। एक उचित जो है प्रतिशत में रहनी जरूरी हो जाती है। बात करेंगे जो आपकी हरित गृह गैस हो जाती है कौन कौन सी हो जाती है और कितने कितने इनका प्रतिशत होता है। और ये प्रतिशत है, ये लगभग में प्रतिशत दिया गया, आंकड़े आपको थोड़े से चेंज भी देखने को मिल सकते हैं। जल वाष्प की बात करेंगे, ये आपका छत्तीस पॉइंट सत्तर प्रतिशत हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड ये आपकी नौ से छब्बीस प्रतिशत तक होती है। मीथेन की बात करेंगे, ये आपकी सारी गैसें हैं, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। और मीथेन की बात करेंगे चार से नौ प्रतिशत तक ये आपकी मीथेन हो जाती है। प्रतिशत आपसे पूछा नहीं जाता है, आपसे केवल ये गैस पूछे जाती हैं। कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस किस तरह के क्वेश्चन होते हैं, वो हम सब आपको इसी वीडियो में दिखाने वाले हैं। नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगी, ये तीन से सात प्रतिशत, ओजोन हो जाएगी और क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएंगी। ये सारी की सारी आपको याद रखनी है, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। अभी हम पूछेंगे आपसे क्वेश्चन किस किस तरह के बनेंगे। फिलहाल पहले बात कर लेते हैं ग्रीन हाउस गैस नहीं है, लेकिन इनसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये सभी ग्रीन हाउस गैसें नहीं हैं, लेकिन इनसे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैस नहीं है, लेकिन क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ये भी क्वेश्चन आपके सामने भी आने वाला है। ऑक्सीजन पूछी जाएगी, नियॉन, आर्गन, और ये चारों जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। यहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे, अभी हम आपको दिखाएंगे। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के बढ़ने के कारण, बढ़ने के क्या कारण हो जाते हैं, कारण का पता लगाना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। औद्योगिकरण के जीवाश्म, औद्योगिकरण व जीवाश्म ये एक इसका बड़ा कारण हो जाता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड फॉसिल फ्यूल्स, और इसमें बढ़ते उद्योगों के साथ ही कोयला, तेल, प्राकृतिक गैसें और जीवाश्म ईंधनों का उपयोग बढ़ गया है। और इन ईंधनों का मुख्यतः इन ईंधनों का मुख्य तत्व कार्बन होता है, जो उपयोग किए जाने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, इसकी जो अधिक मात्रा है ये आपकी बढ़ावा देती है हरित गृह गैस के बढ़ाने के लिए। नगरीकरण की बात करेंगे यानी अर्बनाइजेशन, और ये हो जाता है आधुनिक समय में तेजी से नए नगर बन रहे हैं और पुराने शहरों के इलाके विस्तार इनका हो रहा है। जो पुराने शहर हैं उनका विस्तार हो रहा है, नए शहर बनाए जा रहे हैं। बढ़ते नगरीकरण से ऊर्जा की मांग में वृद्धि हुई है और इसके साथ ही औद्योगिकरण विकास ने भी मामले को गंभीर बना दिया है। मीथेन के उत्पादन में तेल और गैस निकाली जाती है और कोयला खुदाई और कूड़ा घरों में का योगदान जो है ये पचपन फीसदी हो जाता है। उत्पादन में तेल गैस निकासी का, कोयला खुदाई का और कूड़ा योगदान का पचपन फीसदी योगदान हो जाता है। इस तरह से शहरी ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन का मुख्य कारण बना हुआ है और ये ग्रीन हाउस बढ़ना जो है काफ़ी खतरनाक साबित हो रहा है इंसान के लिए। तीसरा पॉइंट हो जाता है हमारा उपभोक्तावादी संस्कृति यानी कंज्यूमर कल्चर। अधिक सुविधाओं से लैस होने की चाहत में लोग अधिक से अधिक आधुनिक आविष्कारों का इस्तेमाल करने लगे हैं। इस वजह से भी औद्योगिकरण व जीवाश्म ईंधन पर दबाव बढ़ा है, ठीक है। और ये भी एक बड़ा कारण हो जाता है हरित गृह प्रभाव को प्रभावित करने में। बात करेंगे चार नंबर की, तो ये वनों का विनाश हो जाता है यानी डिफोरेस्टेशन ये माना जाता है, ठीक है। इसके बारे में बात करेंगे तो ये हो जाता है वनों के लगातार कटाव से और उनके अवशोषित किए जाने की अवशोषित किए जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर ये पर्यावरण में बढ़ रहा है, क्योंकि वनों का जब विनाश हो जाएगा तो ऑक्सीजन आपको प्रॉपर मात्रा में नहीं मिल पाएगी, ठीक है। इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी और उससे भी जो है आपका हरित गृह प्रभाव जो है ये प्रभावित हो जाएगा। बात करेंगे पांचवें पॉइंट की, तो खेती व पशुपालन हो जाता है यानी फार्मिंग एंड एनिमल हस्बेंड्री, और इसके द्वारा जो है मीथेन उत्सर्जन की लगभग बत्तीस प्रतिशत मात्रा के लिए गायों, भेड़ों और ऐसे अन्य मवेशियां जिम्मेदार माने जाते हैं जो अपने पेट भोजन की सिरका या खमीर प्रक्रिया करते हैं, ठीक है।
इस तरह से भी जो है ग्लोबल वार्मिंग जो है प्रभावित हो रही है। और यहाँ से हम शुरू कर लेते हैं, ये हमारे हो जाते हैं क्वेश्चन। किस किस तरह के क्वेश्चन होते हैं वो हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक रूप में वायुमंडल में पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ये गैस आपको याद रखनी है, यहाँ से आपके यही क्वेश्चन बनता है और ये क्वेश्चन भी यूपीपीएससी में पूछा गया है प्री में ही दो हज़ार बीस में। आपसे पूछा गया कौन सी गैस नहीं है ग्रीन हाउस गैस। तो ये हो जाती है जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ये आपकी ग्रीन हाउस गैस हो जाती है, मीथेन भी हो जाती है और एक आपकी ओजोन भी हो जाती है। लेकिन नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ये आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। और वायुमंडल में कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ से भी आप समझ सकते हैं। वायुमंडल में आपकी पाई जाती है सबसे पहले नाइट्रोजन, ये इनका परसेंट आपको याद रखना है, अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत ये आपकी पाई जाती है नाइट्रोजन। ऑक्सीजन से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बीस पॉइंट पचानवे प्रतिशत पाई जाती है। आर्गन आपसे पूछी जाएगी तो ये जीरो पॉइंट नाइन्टी थ्री प्रतिशत पाई जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड zero point zero thirty six प्रतिशत ये पाई जाती है। और इसके बाद ये जो गैसें हैं ये इनके केवल नाम आपको याद रखने, इनके केवल नाम से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनकी परसेंटेज की आपको आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये सारी जो गैसें हैं ये आपकी पाई जाती हैं वायुमंडल में। और बात करेंगे अगले क्वेश्चन के बारे में, निम्नलिखित गैसों में कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। यहाँ भी आपसे पूछा गया कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ग्रीन हाउस गैस में आपकी आ जाती है सबसे पहले C O two, C H four भी आ जाएगी और एन टू ओ भी आ जाती है। लेकिन जो ओ टू है, ओ टू यानी ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन जो है ये आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। और आपसे पूछा गया कौन सी नहीं है, तो डी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। ऑक्सीजन जो है ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड ये आपकी ग्रीन हाउस गैस हो जाती है, और एक आपकी नाइट्रस ऑक्साइड ये भी आपकी ग्रीन हाउस गैस हो जाती है, और एक आपकी मीथेन ये भी आपकी ग्रीन हाउस गैस मानी जाती है। ये क्वेश्चन आपसे पूछे गए क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन जो है हर बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। हरित गृह प्रभाव यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट के अभाव में भू सतह का औसत तापमान होगा। औसत तापमान आपसे पूछा गया है और ये भी क्वेश्चन आपसे दो हज़ार बीस में ही पूछ लिया गया है। तो औसत तापमान आपका हो जाता है माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस और माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में। और ये बात हो रही है हरित गृह प्रभाव की, उसके अभाव में, उसके अभाव में बात की गई है, यानी माइनस अट्ठारह डिग्री का मतलब है कि सभी चीज़ें जो है ये बर्फ़ बन जाएंगी, ठीक है। ये हो जाता है आपका हरित गृह प्रभाव।
गैस जो धान के खेत में उत्सर्जित होती है, जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है और भूमि के तापमान में वृद्धि करती है, वह कौन सी हो जाएगी? ये क्वेश्चन कई बार आपकी परीक्षाओं में देखा गया है, धान के खेत से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और इसका एक ही आंसर होता है और वो हो जाता है आपका मीथेन। धान के खेत से उत्सर्जित होने वाली गैस ये हो जाती है मीथेन और इसका साइन हो जाता है सी एच फोर, ठीक है, ये आपको याद रखना है, सी एच फोर हो जाती है आपकी मीथेन। इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं हर बार आपकी परीक्षाओं में। धान के खेतों में उत्पन्न होने वाली गैस जो कि भूमंडलीय तापक्रम वृद्धि से संबंधित है, वह कौन सी हो जाएगी? किसी भी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन आंसर आपका रहेगा केवल एक, वो हो जाएगा मीथेन, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर भी आपका हो जाता है मीथेन। बात करेंगे मीथेन के बारे में, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बनता है और ये बनता है मीथेन को मार्स गैस कहा जाता है, ठीक है। मार्स गैस कहा जाता है कौन सी गैस को, तो ये हो जाती है मीथेन गैस। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और क्यों कहा जाता है ये भी हम समझ लेते हैं। मीथेन को मार्स गैस क्यों कहते हैं? क्योंकि मीथेन गैस सी एच फोर ये वायु की अनुपस्थिति में दलदली स्थानों, पेड़ पौधों और कार्बनिक पदार्थों के गलने सड़ने से बनती है, इसलिए इसको मार्स गैस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपकी परीक्षाओं में जो है पूछा जाता है, मार्स गैस किसको कहा जाएगा, तो ये आपकी हो जाती है मीथेन। Green House में सब्जियों की खेती करने का मुख्य उद्देश्य क्या हो जाता है? ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपकी परीक्षा के लिए, ठीक है। यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Green House में सब्जियों की खेती करने का मुख्य उद्देश्य है आप किसी भी ऋतु में किसी भी मौसम की सब्जी उत्पादित कर सकते हैं, ठीक है, यानी अन्य ऋतु मौसमों में बेमौसमी उत्पादन करना, ठीक है। अभी समय जो है आलू का नहीं है तो आप आलू उगा सकते हैं, अभी समय जो है गोभी का नहीं है तो आप गोभी उगा, उगा सकते हैं, अभी समय जो है टमाटर का नहीं है तो आप टमाटर उगा सकते हैं। तो ये सब पॉसिबल हो जाता है Green House की वजह से। और Green House के बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे और ये हम आपको समझाएंगे इस मैप के माध्यम से। ये हो जाती है Green House, ठीक है। Green House खेती ये कुछ इस तरह से हो जाती है। यहाँ पर जो है वायुमंडल की तरह एक लेयर बना दी जाती है खेती के ऊपर, खेतों के ऊपर ये लेयर बना दी जाती है और इससे जो है जो आपकी सूरज की किरणें होती हैं वो इसको पार तो कर लेती हैं लेकिन इसमें से वो बाहर नहीं जाती हैं। जिस तरह से वायुमंडल में हमने दिखाया आपको सूर्य की किरणें पृथ्वी के अंदर तो पृथ्वी की सतह पर तो आ जाती हैं लेकिन वायुमंडल से फिर बाहर नहीं जा पाती हैं और उसी की वजह से पूरा सर्कुलेशन ये बना होता है। उसी तरह से यहाँ कृत्रिम रूप से एक वायुमंडल का निर्माण कर दिया जाता है। ये आप देख सकते हैं ये कृत्रिम रूप से किया गया है वायुमंडल का निर्माण और इसके अंदर जो है सब्जियां उगाई गई हैं। अब ये कि कितना इसको आप ठंडा कर सकते हैं, इसके अंदर के टेम्परेचर को कितना ही आप बढ़ा सकते हैं, तो ये आपके हिसाब से जो है कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है। इसी को जो है हरित गृह खेती कहा जाता है और इसके बारे में थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, यहाँ से आप जल्दी से समझ जाएंगे।
ग्रीन हाउस यानी पॉलीथीन या कांच से बना हुआ एक ये अर्धचंद्राकार झोंपड़ी नुमा संरचना होती है। ये हम आपको दिखा चुके हैं। झोंपड़ी नुमा ये संरचना होती है और ये किसकी बनी होती है? तो ये पॉलीथीन की भी बनी हो सकती है, ये कांच की भी बनी हो सकती है और जिसके अंदर नियंत्रित वातावरण रहता है, ठीक है। ये नियंत्रित वातावरण आप अपने हिसाब से इसको नियंत्रित कर सकते हैं और इसमें जो है पौधों को उगाया जाता है। उत्पादन को प्रभावित करने वाले कारक जैसे सूर्य का प्रकाश, तापमान, आर्द्रता आदि विभिन्न कारकों को नियंत्रित होता है, ठीक है। यहाँ पर जो है नियंत्रण अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। ठंड की अधिकता में जहाँ खुले वातावरण में फसल विशेष आसानी से प्राप्त नहीं की जा सकती है, वहीं ग्रीन हाउस में सफलतापूर्वक इसका उत्पादन किया जा सकता है। यानी आप ये कह सकते हैं एक आपने जो है कृत्रिम रूप से एक आवरण बना दिया गया है और उसके उसमें जो है अपने हिसाब से आप खेती कर सकते हैं। जो सी खेती आपको करनी है वो आप कर सकते हैं बिना मौसम के। और इसी वजह से जो है सूर्य का प्रकाश विकिरण से प्राप्त ऊर्जा ग्रीन हाउस के अंदर संचित हो जाती है और जिससे इसका सूक्ष्म वातावरण ये बन जाता है, एक छोटा वातावरण के रूप में इसको बना देते हैं। और तापमान बढ़ने से अधिकतर फसलों का उत्पादन ग्रीन हाउस के नियंत्रित वातावरण से संभव हो जाता है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं जितनी भी आपकी हरी फसलें होती है ये हरी होती हैं, इसलिए इनको हरित गृह कहा जाता है, ठीक है। एक घर नुमा ये बनाया जाता है, इस तरह से आप देख सकते हैं। इस तरह से झोंपड़ी यानी एक घर बनाया जाता है और जब दूर से देखने पर ये पूरी जो है हरी हरी दिखाई देगी आपको। पेड़ पौधे आपके हरे होते हैं, इस वजह से जो ये हरी हो जाती है, ठीक है। ये आप समझ सकते हैं। ये हो जाती है आपकी हरित गृह, ये आपने समझ लिया बड़े अच्छे तरीके से। इसके बाद बात करेंगे निम्नलिखित में कौन एक हरित गृह गैस नहीं है। यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सी इनमें से हो जाएगी जो हरित गृह गैस नहीं है। तो हम आपको पहले बता चुके हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हरित गृह हो जाती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी हो जाती है और एक आपकी मीथेन भी हो जाती है। ऑक्सीजन जो है ये आपकी हरित गृह गैस नहीं है, ठीक है। और इस तरह से इसका करेक्ट आंसर हो, आपका हो जाता है ए। निम्नलिखित में से कौन सा एक गैस का समूह ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान देता है? कौन सा हो जाएगा इनमें से जो ग्रीन हाउस गैस में योगदान देता है? तो इनमें से करेक्ट हो जाता है आपका डी, यानी कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन, ये दोनों जो हैं ग्रीन हाउस गैस में योगदान देते हैं। अमोनिया ओजोन नहीं होगी और कार्बन मोनोऑक्साइड ये नहीं होती है और इसमें जो है कार्बन टेट्राफ्लोराइड और ये भी नहीं होती है, ठीक है। इस तरह से आपका करेक्ट आंसर हो जाता है डी। सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कौन सी हो जाएगी जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें हो जाती है प्रोपेन। प्रोपेन जो है एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। बाकी सभी इनमें से जितनी भी दी गई हैं ये आपकी ग्रीन हाउस गैस हो जाती हैं।
भूमंडलीय ऊष्मन की आशंका वायुमंडल में बढ़ती हुई सांद्रता के कारण बढ़ रही है। भूमंडलीय ऊष्मन की बात हो रही है और इसकी जो आशंका है वो वायुमंडल में बढ़ती हुई सांद्रता के कारण बढ़ रही है, तो इसका करेक्ट आंसर आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड की। कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है वो बढ़ रही है वायुमंडल में, ठीक है, ऐसी आशंका लगाई जा रही है क्योंकि भूमंडलीय जो ऊष्मन है ये भी बढ़ रहा है, ठीक है। इसका कारण क्या हो जाता है? तो इसका कारण हो जाता है जितनी आपकी कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी उतना ही आपका जो है ऊष्मन बढ़ेगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। हरित गृह प्रभाव से वातावरण में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है? हरित गृह प्रभाव से पूछा गया है वातावरण में कौन सा परिवर्तन होता है। इससे परिवर्तन हो जाएगा वायुमंडल में। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सतह बढ़ जाती है, ठीक है। हरित गृह प्रभाव से वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है। निम्नलिखित में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इस तरह से ज़्यादा आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछली परीक्षाओं में। कौन सी हो जाएगी जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? मीथेन हो जाती है ग्रीन हाउस गैस, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाती है और नाइट्रस ऑक्साइड भी हो जाती है, लेकिन हाइड्रोजन जो है ये आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। तो यही इसका हो जाता है करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में कौन एक वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं है? कौन हो जाएगा जो वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं है? मीथेन हो जाती है वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी, जल वाष्प भी हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड भी हो जाती है, लेकिन ऑर्गन जो है ये वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। जितने भी आपके क्वेश्चन बनेंगे ये आपके बनेंगे हरित गृह गैस से। हरित गृह गैस आपको याद रखनी है कौन कौन सी हो जाती है, वहां से भी आप क्वेश्चन को जल्दी से पकड़ सकते हैं। वैश्विक तापन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस है, यहाँ पूछ लिया गया कौन सी है सर्वाधिक उत्तरदायी गैस, ये आपको बताना है। तो ये हो जाती है जो सर्वाधिक उत्तरदायी है, तो सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाती है, उसके बाद आपकी आ जाती है मीथेन। तो दोनों गैसें सर्वाधिक उत्तरदायी हो जाती है वैश्विक तापन के लिए, ठीक है। और ये वैश्विक तापन नियंत्रित होना जरूरी है, वरना ये खतरनाक हो सकता है मनुष्यों के लिए। निम्न गैसों में कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कौन हो जाएगी जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इनमें से आपकी मीथेन हो जाती है green house gas, nitrous oxide हो जाती है और जलवाष्प हो जाती है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, carbon monoxide green house gas नहीं है।
निम्न ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी ऐसी है? निम्न ग्रीन हाउस गैसों में कौन ऐसी है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है? कौन हो जाएगी जिसके द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है? तो ये हो जाती है कार्बन मोनोऑक्साइड। ये जो है ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण इससे नहीं होता है। और ये कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है जो आपके वाहनों से निकलने वाला जो धुआं होता है उसमें आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड पाई जाती है, ठीक है। वाहनों से निकलने वाले धुएं से निकलती है आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। और ये धरती पर रहते हुए जो है इंसान के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। ट्रोपोस्फीयर में ओजोन को प्रदूषण नहीं कराती है। पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है। पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है, किसके कारण से होती है? Carbon monoxide, carbon dioxide, oxygen या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। जितनी आपकी कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी पर्यावरण में उतना ही ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होगी, ठीक है। और ये ऊष्मन जो है, जो आपका तापमान है वो बढ़ जाएगा और इस वजह से और इसी वजह से हरित गृह का संतुलन बिगड़ जाएगा, ठीक है। और उससे जो है काफ़ी नुकसान हमें झेलने पड़ेंगे। हरित गृह प्रभाव मुख्यतः घटित होता है। ये कैसे घटित होता है हरित गृह प्रभाव? तो ये हो जाएगा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के कारण हरित गृह प्रभाव मुख्यतः घटित होता है। सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं और इस तरह के क्वेश्चन बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछे भी जाते हैं। निम्नलिखित दशाओं में कौन वैश्विक ताप वृद्धि ग्लोबल वार्मिंग को इंगित करती है? कौन हो जाएगी जो ग्लोबल वार्मिंग को इंगित करती है? तो इसमें आपका ग्लोबल वार्मिंग को इंगित करेंगे तो ये आपकी हिमानियों में पिघलाव हो जाता है, जो आपकी हिमानी है उनमें पिघलाव हो जाएगा। सागर तल में अगर इनमें हिमानी में पिघलाव होगा तो सागर तल में भी जो है उत्थान हो जाएगा। और इसके बाद अगर सागर तल में उत्थान होगा तो मौसमी जो दशाएं उनमें परिवर्तन होना बिल्कुल संभव हो जाता है। और इसके बाद जो है फिर वैश्विक तापमान में भी वृद्धि हो जाएगी। तो चारों ऑप्शन जो हैं ये आपके करेक्ट दिए गए हैं और चारों दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर डी में। उपयुक्त सभी जो हैं ये आपके सही हो जाते हैं, ठीक है। हिमानियों, सबसे पहले हिमानियों का पिघलाव हो जाएगा, उसकी वजह से सागर के तल में जो है वृद्धि हो जाएगी पानी में। उसके बाद जो है मौसमी दशाओं में वृद्धि हो जाएगी, मौसमी दशाओं में परिवर्तन हो जाएगा और उसके बाद वैश्विक तापमान में वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। आपसे तो आपका जो करेक्ट आंसर है आपका डी हो जाता है। भूमंडलीय उष्णता के परिणाम स्वरूप क्या हो जाएगा? आपसे पूछा गया है भूमंडलीय उष्णता के परिणाम स्वरूप।
सार्वभौमिक संपर्क अच्छे हो जाएंगे, ये तो कहीं भी किसी भी किताब में नहीं लिखा गया है इस तरह से कि सार्वभौमिक संपर्क जो है अच्छे हो जाएंगे। हिमनद द्रवीभूत होने लगेंगे, ये करेक्ट हो जाएगा। समय से पूर्व आम में बोर आने लगेगी, ये भी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि मौसम पे जो है काफ़ी प्रभाव उसका पड़ जाएगा। स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ेगा, ये भी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, स्वास्थ्य पर भी आपके कुप्रभाव पड़ने वाला है भूमंडलीय उष्णता के परिणाम स्वरूप। तो दो, तीन और चार ये आपके हो जाते हैं। आपसे पूछा कि करेक्ट है तो करेक्ट आपके हो जाते हैं तीन, और ये दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में दो, तीन, चार। ठीक है, और ये ही आपका हो जाता है करेक्ट आंसर। सोच समझ के थोड़ा सा आपको आंसर करना है। निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है, कौन सा हो जाएगा जो सही सुमेलित है? अम्ल वर्षा ये एनओ से संबंधित नहीं है, ये आपका हो जाता है गलत। और पत्तियों का पीला पड़ना ये भी गलत हो जाता है। हरित कक्ष प्रभाव ये भी आपका गलत हो जाता है। ओजोन परत में छिद्र क्लोनीकृत हाइड्रोकार्बन की वजह से होता है, तो ये हो जाता है आपका करेक्ट। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित है, तो डी हो जाएगा जो सा सुमेलित हो जाएगा। और बात करेंगे इसके बारे में, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। तो एनओ जो दी गई है पहले ऑप्शन में वो हो जाती है नाइट्रिक ऑक्साइड, जिसे नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड भी कहा जाता है। ठीक है, और एक रंग एक रंगहीन जहरीली गैस होती है जो नाइट्रोजन के ऑक्सीकरण से बनती है। ठीक है, ये आपकी हो जाती है जो पहले ऑप्शन में दी गई है एनओ। दूसरी की बात करेंगे जो आपकी एन टू हो जाती है यानी नाइट्रोजन। ये एक रंगहीन स्वाधीन गैस है जो वायुमंडल के लगभग अठहत्तर प्रतिशत हिस्से का निर्माण करती है और ये प्रोटीन के निर्माण खंड क्लोरोफिल और अमीनो एसिड का एक प्रमुख घटक हो जाता है। तीसरी हो जाती है जो आपका तीसरा ऑप्शन दिया गया है कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ, एक ज्वलनशील गैस हो जाती है और यह रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन और हवा में थोड़ा कम घना होता है और यह मनुष्य और ऑक्सीजन सांस लेने वाले जीवों के लिए घातक हो जाती है। ये कार्बन मोनोऑक्साइड है जो आपकी वाहनों के धुएं से निकलती है और ये जीवों के लिए सांस लेने में खतरनाक साबित हो जाती है और इससे कभी-कभी मृत्यु भी हो जाती है जीव की। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में जिस देश का सर्वाधिक योगदान है वह कौन सा हो जाएगा? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दो हज़ार आठ में और कभी भी दोबारा ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका सबसे पहले करेक्ट आंसर हो जाता है आपका चीन और चीन के बाद आपका आ जाता है अमेरिका। ठीक है, ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। ग्लोबल वार्मिंग के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार हो जाते हैं चीन और दूसरे नंबर पर अमेरिका। और अगर आपसे पूछा जाए भारत की स्थिति तो भारत आपका आ जाता है तीसरे नंबर पर। ठीक है, एक नंबर पर चीन, दो नंबर पर अमेरिका और तीन नंबर पर आपका आ जाता है भारत। ठीक है, ये हो जाता है ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में।
निम्न में से कौन सा तंत्र सही सुमेलित नहीं है? आपसे पूछा गया कौन सा तंत्र हो जाएगा जो सही सुमेलित नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड का जो स्रोत हो जाएगा ये हो जाएगा thermal power station. Nitrous oxide का स्रोत हो जाता है जलमग्न धान के खेत। सल्फर डाइऑक्साइड का स्रोत हो जाता है ईंट के भट्टे। लेकिन क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो स्रोत है ये आपका ऑटोमोबाइल नहीं है। ऑटोमोबाइल के लिए हो जाती है आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, ये आप याद रखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाती है जो ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में, ऑटोमोबाइल जो है इसका स्रोत हो जाता है, ठीक है। आपसे पूछा गया है स्रोत और ग्रीन हाउस गैसों के बारे में, तो स्रोत हो जाता है आपका ऑटोमोबाइल किसका, तो ये हो जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड का, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इस हिसाब से आपसे पूछा और आपसे पूछा गया था कौन सा सुमेलित नहीं है, तो बी हो जाएगा जो सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में किस देश ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने हेतु 2019 से कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की थी? 2019 से कार्बन टैक्स लगाया गया है, ये किस देश में लगाया गया है? तो ये हो जाता है सिंगापुर में। सिंगापुर में 2019 से सिंगापुर में 2019 से कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की गई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। निम्नलिखित में कौन सा एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, कौन सी हो जाएगी जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है? और ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ये क्वेश्चन पहले भी आ गया था। ऑक्सीजन हो जाती है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगी, मीथेन हो जाएगी, ओजोन भी हो जाएगी, लेकिन ऑक्सीजन जो है ये आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं, हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं, और इसकी फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से जुड़ सकते हैं। दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।